दोस्तों, ये है Hero की xpulse 200 BS6। ये एक ऑफ रोडिंग बाइक है। Hero ने xpulse 200 में मोबाइल Bluetooth कनेक्टिविटी, जीपीएस और कई स्मार्ट फीचर दिए हैं। इसकी माइलेज कितनी है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले हम इसके फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको ट्रांसपेरेंट विंड शील्ड ग्लास मिल जाता है, जिसके ऊपर आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन दिया गया है और इंडिकेटर आपको जो है नॉन फ्लेक्सिबल मिल जाते हैं बल्ब वाले। और इसकी हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल मिल जाती है छोटी सी, और यहाँ पर आपको जो है फुली एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है। और जैसे कि आप इसकी हेडलाइट को देख सकते हो जो कि दो पार्ट में डिवाइड की गई है, और यहाँ से आप इसकी हाई बीम और लो बीम को देख सकते हो। इसकी जो रोशनी है वो काफ़ी अच्छी दी गई है। और यहाँ पर आपको जो है हैंड गार्ड मिल जाते हैं इसके हैंडल बार रॉड के ऊपर, और जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और यहाँ से आप इसके फ्रंट लुक को देख सकते हो। इसका जो मड गार्ड है वो काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है, जो कि ऑफ रोडिंग के हिसाब से डिज़ाइन किया गया है, जिसके ऊपर Hero की ब्रांडिंग मिल जाती है ग्राफिक्स के साथ में। और यहाँ से आप इसके लुक को देख सकते हो। इसका आगे वाला जो टायर है वो काफ़ी बड़ा दिया गया है। इसके फ्रंट में एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है, सिंगल चैनल एबीएस जो कि दो सौ छिहत्तर एम एम डायमीटर के साथ में दिया गया है। और यहाँ पर रिफ्लेक्टर दिया गया है। और इसमें आपको फ्रंट में नब्बे नब्बे इक्कीस का टायर साइज मिल जाता है। इसमें ट्यूब वाले टायर दिए गए हैं। और इसके फ्रंट में आपको 21 इंच का स्पॉक व्हील मिल जाता है, जो कि ऑफ रोडिंग के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। और इसके सस्पेंशन के ऊपर आपको जो है रबर गेटर मिल जाते हैं, जो कि इसके डस्ट और धूल मिट्टी से इसके सस्पेंशन को प्रोटेक्ट करते हैं। और इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें आपको फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और मैं इसकी चाबी को ऑन कर देता हूँ तो यहाँ पर आपको साइड स्टैंड की indication light, turn signal indication light, main headlight indication light, gear की न्यूट्रल की indication light, ABS indication light और और यहाँ पर आपको जो है इंजन माल फंक्शन इंडिकेशन लाइट, और यहाँ पर आपको जो है आरपीएम की रीडिंग मिल जाती है। यहाँ पर गियर पोजीशन इंडिकेशन, और यहाँ पर आपको जो है क्लॉक मिल जाती है। यहाँ पर आपको जो है किलोमीटर पर आवर की स्पीड और यहाँ पर फ्यूल की रीडिंग, और यहाँ पर आपको ट्रिप मीटर मिल जाता है। इस ट्रिप मीटर में आपको मिल जाता है रियल टाइम एवरेज भी आप चेक कर सकते हैं कि आपकी बाइक कितना माइलेज दे रही है। और यहाँ पर आपको क्लॉक और कैलेंडर का भी ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ से आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं बटन से। और इसमें आपको मोबाइल Bluetooth कनेक्टिविटी का ऑप्शन मिल जाता है। अब आप अपने मोबाइल को इस बाइक से कनेक्ट करके टर्न बाय टर्न अपनी डेस्टिनेशन पर जा सकते हैं जीपीएस को इनेबल करके। और यहाँ पर आपको इको मोड भी मिल जाता है इसके मीटर कंसोल में। और यहाँ से आप इसकी हैंडल बार रॉड को देख सकते हो, जो कि सिल्वर फिनिश के साथ दी गई है।
और इसके साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है साइड मिरर मिल जाते हैं काफ़ी अच्छी प्रीमियम क्वालिटी के। और यहाँ पर आपको जो है स्विचेस की बात करें तो low beam high beam switch, इसी में आपको जो है पासिंग स्विच, नीचे इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में यहाँ पर आपको इंजन किल का स्विच और नीचे की साइड में सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों बात करें इसके साइड प्रोफाइल की तो इसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक बनाई गई है। इसको ऑफ रोडिंग के हिसाब से डिज़ाइन किया गया है। इसका आगे वाला जो टायर है वो पीछे वाले से काफ़ी बड़ा दिया गया है और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर xpulse 200 का ग्राफिक्स मिल जाता है रेड और वाइट कलर के साथ में। और यहाँ पर आपको प्रोग्रामेड एफआई की बैजिंग मिल जाती है नीचे की साइड में और यहाँ पर Hero का स्टिकर दिया गया है और यहाँ पर सिल्वर फिनिश दी गई है और इसके ऊपर ब्लैक कलर के स्टिकर मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की डिज़ाइन देखने को मिल जाती है। और इसका पीछे वाला जो टायर साइज है वो 120 80 18 का दिया गया है। और यहाँ पर आपको स्पॉक व्हील मिल जाते हैं 18 इंच के साथ और यहाँ पर आपको ट्यूब वाले टायर मिलते हैं और 220 mm डायमीटर की डिस्क ब्रेक मिल जाती है। इसके पीछे की साइड में जैसा कि इस बाइक में सिंगल चैनल एबीएस दिया है और यहाँ पर आपको ten step rider adjustable monocross type का सस्पेंशन दिया है इसके पीछे की साइड में। अब चलते हैं इसके ऊपर की साइड में, तो यहाँ से आप इसके रियर प्रोफाइल का लुक देख सकते हो जो कि काफ़ी यूनिक दिया गया है। यहाँ पर आपको एक ग्रैब हैंडल मिल जाता है सिल्वर फिनिश के साथ में। इसके ऊपर आप थोड़ा सा सामान भी कैरी करके बांध के ले जा सकते हो। और यहाँ पर आपको टेल लैम्प मिल जाती है एलईडी बल्ब के साथ और इसके जो इंडिकेटर हैं वो आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं और नीचे आपको Hero का स्टिकर दिया गया है और यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है नीचे की साइड में। अब इसके साइड की दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको सीट का लॉकर दिया गया है इसके नीचे की साइड में और यहाँ से भी आप इसकी डिज़ाइन को और इसके ग्राफिक्स को और स्टिकर को देख सकते हो। इसके जो फ्यूल टैंक की कैपेसिटी है वो तेरह लीटर की दी गई है और यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड मिल जाता है और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है और यहाँ पर आपको जो है चैन सेट कवर मिल जाता है जो कि प्लास्टिक का दिया गया है और यहाँ पर आपको थोड़ी सी डिज़ाइन यहाँ भी आपको मिल जाती है और यहाँ पर साइड स्टैंड दिया गया है। 220 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है इस बाइक में और यहाँ पर फाइव स्पीड गियर बॉक्स दिया गया है यहाँ पर और यहाँ पर ब्लैक कलर का एक लेग गार्ड दिया गया है। अब बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया है 199.6 सीसी का oil cooled four stroke two valve single cylinder OSC BS6 fuel injected engine. इसकी मैक्सिमम पावर है 18.04 पीएस की 8500 आरपीएम पर इसका मैक्सिमम टॉर्क है 16.45 एनएम का 6500 आरपीएम पर। और इसमें आपको मिल जाती है एक्सेंस टेक्नोलॉजी और इसकी जो टॉप स्पीड है वो है 110 किलोमीटर पर आवर की और इसका एक्सीलरेशन है 4.81 सेकंड में 60 किलोमीटर पर आवर का और इसका जो कर्व वेट है वो है 155 सीसी।
के जी और यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का और रेडिएटर मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके इंजन के नीचे की साइड में एक एल्यूमिनियम का इंजन काउल दिया गया है, जो कि इसके इंजन को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया है। और जैसा कि यहाँ से आप इसके इंजन की डिजाइन को देख सकते हैं दोस्तों। अब चलते हैं इसके इंजन के दूसरी साइड में। तो यहाँ पर आपको ब्लैक फिनिश के साथ इंजन मिलता है, जिसके ऊपर Hero की ब्रांडिंग दी गई है। यहाँ पर इंजन ऑयल का कैप, यहाँ पर आपको क्लच की वायरिंग, यहाँ पर सेल्फ और यहाँ पर आपको फ्यूल इंजेक्टेड सिस्टम दिया है। और यहाँ पर आपको स्पार्क प्लग मिल जाता है। और इसके एग्जॉस्ट के ऊपर आपको एक कैटलिटिक कन्वर्टर मिल जाता है और यहाँ पर ब्रेक पैड दिया गया है और यहाँ पर और किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है। और इसके दूसरी साइड में आपको एक ऑक्सीजन सेंसर मिल जाता है इसके एग्जॉस्ट के कैटलिटिक कन्वर्टर के ऊपर। इसके ऊपर एक मेटल की प्लेट भी मिलती है जो कि अभी इंस्टॉल नहीं है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको एक फुटरेस्ट भी दिया गया है राइडर के लिए और जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव डिजाइन का है। यहाँ पर आपको प्लेन के लिए भी फुटरेस्ट मिल जाता है। अब बात करें इसके एग्जॉस्ट के डिजाइन की, तो काफ़ी यूनिक सी डिजाइन इसके एग्जॉस्ट की दी गई है। इसके ऊपर एक मेटल की क्रोम की प्लेट भी मिलती है जो कि अभी इंस्टॉल नहीं है। जैसा कि यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिजाइन को देख सकते हो जो कि फुली मेटल का दिया गया है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके इंजन के और इसके एग्जॉस्ट के साउंड की। तो सबसे पहले हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों बाइक स्टार्ट हो चुकी है, तो अब मैं आपको इसके इंजन का साउंड सुना देता हूं। तो अब दोस्तों आप इसके इंजन के साउंड को नोट कर सकते हैं। यहाँ से आपको इसके इंजन का साउंड कैसा लग रहा है आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अब आप यहाँ से जो है इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों बात करें इसके माइलेज की, तो Hero XPulse 200 एक 200 सीसी की बाइक है और कंपनी इसका जो माइलेज क्लेम करती है वो है 49 किलोमीटर का। तो दोस्तों अगर इसके रियल माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आपको 40 से 45 किलोमीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं, 50 से 60 किलोमीटर की स्पीड में चलाते हैं तो। अब दोस्तों मैं बात करूँ इसकी ऑन रोड कीमत की, तो इसकी जो ऑन रोड कीमत है वो है एक लाख छियालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है साइनोश्योर Hero Madhyamgram कोलकाता शोरूम की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आप मेरे को अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।